तो चलिए शुरुआत करते हैं अब Will Eternal season two episode 51 की। जैसा कि आपने पिछले एपिसोड में देखा था कि शाओ वोचन को वो सारी सौ स्टैम्प और साथ ही में स्टारी स्काई और डाओ पोलैरिटी सेट की लिविंग माउंटेन इनकार्टेशन इनहेरिटेंस भी मिल गई होती है। फिर जो माउंटेन की स्पिरिट होती है सबको बता रही होती है कि जो ट्रायल है वो ख़त्म हो गया है, इस वजह से सारे बैन्स को हटाया जा रहा है। कुछ ही देर बाद टेलीपोर्टेशन एग्जिट ओपन हो जाएगी और आप यहाँ से बाहर जा सकते हैं। ये सुनने के बाद शाओ वोचन तीनों कोर्ट यानी कि तीनों बैच की स्पेशल बॉडी की ओर देखने लग जाता है। चैन यूशान शाओ वोचन को देख के कह रहा होता है कि मैं तुम्हारा काफ़ी देर से इंतज़ार कर रहा था, अब ट्रायल ख़त्म हो गया और जितने भी रूल्स थे लोगों को मारने के लिए वो सारे एबॉलिश हो गए हैं। तो फिर अब तुम्हें गेस करना चाहिए कि आगे क्या होगा। रियलाम के बाहर जो पोलैरिटी रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क होते हैं वो रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क से कह रहे होते हैं कि आपको खुश होना चाहिए, आपके डिसाइपल को फर्स्ट प्लेस साथ ही में इनहेरिटेंस भी मिली है। तभी जो स्टारी रिवर कोर्ट की पेट्रियार्क होती है वो कहने लग जाती है कि आपको डर तो नहीं लग रहा जो मारने का रूल था वो हट जाएगा, क्या आपका डिसाइपल वहाँ से ज़िंदा बाहर आ पाएगा? रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क कुछ भी नहीं बोलते और वो परेशान हो जाते हैं। रियलाम के अंदर शाओ वोचन एक जगह पर छुपकर बोल रहा होता है कि अब ये कंपटीशन ख़त्म हो गया है तो फिर मुझे मारकर तुम्हें क्या मिलेगा। फर्स्ट बैच यानी कि डाओ रिवर कोर्ट का डिसाइपल कह रहा होता है कि तुमने चीटिंग करी है, इस वजह से हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। तभी शाओ वोचन के जो बैग में टर्टल होता है वो शाओ वोचन से कह रहा होता है कि तुम इन सब लोगों से डर क्यों रहे हो, तुम्हें इन सबसे फाइट करके इन्हें हराना चाहिए। शाओ वोचन गुस्से में कहने लग जाता है कि अगर लड़ना इतना आसान है तो फिर तुम बाहर आकर मेरी हेल्प क्यों नहीं करते हो। टर्टल कह रहा होता है कि मैं अभी उठाऊँ, इस वजह से मैं मूव नहीं करना चाहता हूँ। अचानक से तीनों कोर्ट के डिसाइपल शाओ वोचन पर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। शाओ वोचन अटैक से बचता है और अपने बीच के साथ वहां से भाग रहा होता है। साथ ही वो टर्टल से रिक्वेस्ट कर रहा होता है कि फ्यूचर में जो मेरा बीस्ट है वो तुम्हें सर्व करेगा, जितने भी फ्यूचर मुझे ट्रेजर मिलेंगे सबसे पहले मैं तुम्हें दूंगा, अगर तुम्हारे पास वाकई में कोई रास्ता है तो फिर तुम मेरी हेल्प करो। अगर तुमने हेल्प करने पर ज़्यादा देर कर दी तो फिर फ्यूचर में तुम्हें कोई ट्रेजर देने वाला नहीं मिलेगा। तभी टर्टल हल्का सा बाहर निकलता है, शाओ वोचन से कहता है कि तुम मुझे इस बैग से बाहर निकालो और एक स्पेशल बॉडी की ओर फेंक दो। शाओ वोचन उसकी बात मान जाता है और वो टर्टल को चैन यूशान की स्पेशल बॉडी की ओर फेंक देता है। टर्टल उस बॉडी को पेनिट्रेट कर देता है। ये देखकर डिसाइपल काफ़ी हैरान होते हैं और वो बोल रहे होते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये जो स्पेशल बॉडी है वो धर्मा इनकारनेशन की है और इतनी आसानी से इसने इसे पेनिट्रेट कर दिया। पेनिट्रेट करने के बाद वो टर्टल चैन यूशान के ग्रुप की ओर जाता है और वहां पर सारे डिसाइपल को किक और पंचेस मारने लग जाता है। उन सबको पीटने के बाद वो शाओ वोचन के पास वापस जाता है। फिर इसके बाद शाओ वोचन उस टर्टल को डाओ रिवर कोर्ट की ओर फेंक देता है। डाओ रिवर कोर्ट के साथ भी सेम ऐसा ही करता है और वो वापस शाओ वोचन के पास लौट जाता है। अब शाओ वोचन आखिरी बार उस टर्टल को पोलैरिटी रिवर कोर्ट की ओर फेंकता है, जहां पर स्पेशल बॉडी डिस्ट्रॉय करने के बाद वो टर्टल उनकी फीमेल लीडर की चेस्ट पर चिपक जाता है। चेस्ट पर चिपकने के बाद टर्टल कह रहा होता है, ऐसा लगता है कि मैं किसी कॉटन बैग से हिट हुआ हूँ।
ये देखकर डिसाइपल को गुस्सा आता है और वो टर्टल को किक मार देती है। टर्टल शाओचन के पास पहुँच जाता है और वहाँ पर शाओचन उसकी तारीफ कर रहा होता है। उसी टाइम चैन यूशान अपने सारे डिसाइपल को ऑर्डर देता है कि वो उस टर्टल को छोड़ दें और शाओचन को मारें पहले। तीनों बैच शाओचन की ओर निकल पड़ते हैं उसे मारने के लिए। ये देखकर टर्टल डर जाता है और शाओचन से कह रहा होता है कि मैंने इंपॉर्टेंट काम कर दिया और बाकी का बचा हुआ काम तुम्हें करना है। ये कहने के बाद वो वापस शाओचन के बैग में चला जाता है। शाओचन देखता है कि तीनों बैच के डिसाइपल उसकी ओर आ रहे होते हैं और वो कह रहा होता है कि इस टर्टल ने मेरी हेल्प करी है या फिर उनका गुस्सा बढ़ाने में उनकी हेल्प की है। उसी टाइम टेलीपोर्टेशन एग्जिट ओपन हो जाती है। शाओचन एग्जिट की ओर जा रहा होता है, तभी डाओ रिवर कोर्ट का डिसाइपल कहता है कि इसे तुम्हें एग्जिट में नहीं जाने देना है। वो सारे अपनी स्पीड बढ़ाते हैं और शाओचन पर लगातार अटैक करने लग जाते हैं। काफी देर तक फाइट करने के बाद शाओचन ज्यादातर अटैक से बच रहा होता है। आखिर में वो तीनों मिलकर एक पावरफुल अटैक करते हैं। जब वो शाओचन पर अटैक लगने जा रहा होता है तभी बीच में उसका बीस्ट आ जाता है। अटैक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है, इस वजह से जो बीस्ट होता है वो अपने लिटिल फॉर्म में आ जाता है और नीचे की ओर तेज़ी से गिर रहा होता है। शाओचन अपने बीस्ट को कैच करने के लिए जा रहा होता है, लेकिन वो डिसाइपल उसे करीब नहीं जाने देते हैं। वो तीनों डिसाइपल अपनी पावर को इकट्ठा करते हैं और एक साथ मिलकर शाओचन पर अटैक कर देते हैं। वो अटैक काफ़ी पावरफुल होता है और तीनों को लगता है कि शाओचन मर गया है। ब्लास्ट के बाद जैसे ही स्मोक क्लियर होता है तभी उस स्मोक के बीच में से शाओचन की अशरा बॉडी बाहर आती है। अशरा बॉडी जब तक उनसे फाइट करती है तब तक शाओचन अपने बीस्ट को जाके कैच कर लेता है। शाओचन अपने बीस्ट को अपनी गोद में ले रखा होता है और वो देखता है कि एग्जिट पे सारे डिसाइपल खड़े होते हैं। फिर वो सारे एक साथ अपनी ची पावर को कलेक्ट करने लग जाते हैं और शाओचन के सामने एक बहुत ही बड़ी सी वेव आ जाती है। फिर शाओचन अपने बीच की ओर देखकर कहता है कि तुम मुझे पकड़ कर रखना, मैं तुम्हें घर लेकर जाऊंगा। ये कहने के बाद वो अपना अम्ब्रेला बाहर निकालता है और उस अम्ब्रेले की हेल्प की वजह से वो उस सी वेव को पेनेट्रेट कर देता है। रियलाम के बाहर चारों पेट्रियार्क देख रहे होते हैं कि जो एग्जिट होती है वो शाइन करना स्टार्ट कर देती है और अचानक से शाओचन अपने बीच के साथ उससे बाहर निकल जाता है। रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क शाओचन को देखते उसके पास जाते हैं। तभी तीनों बैच के डिसाइपल शाओचन के पास जा रहे होते हैं, लेकिन पेट्रियार्क उन सबको रोक लेते हैं। पोलैरिटी रिवर कोर्ट के जो पेट्रियार्क होते हैं वो अपने डिसाइपल से पूछ रहे होते हैं कि तुम्हारी क्या सिचुएशन है। डिसाइपल कुछ भी नहीं कहते हैं। फिर रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क शाओचन से बोल रहे होते हैं कि वहाँ पर क्या हुआ है, तुम मुझे बताओ। शाओचन एक्टिंग करना स्टार्ट करता है और वो कह रहा होता है कि तीनों सेट के जो डिसाइपल है वो बहुत ज़्यादा रुथलेस हैं। इन सब ने ही साथ में अपना ग्रुप फॉर्म किया और मुझ पर अटैक करने लग गए। ये सुनते ही चैन यूशान गुस्से में आता है और वो कह रहा होता है कि हम सबने मिलकर तुम्हें बुली किया है, क्या तुम्हें याद नहीं कि तुमने क्या किया है? शाओचन कह रहा होता है कि मैं तो सिर्फ वहाँ पर रूल के अकॉर्डिंग चलना चाहता था और कोई भी फाइट नहीं करना चाहता था, लेकिन मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी। इंजरीज के साथ और अपने बिना शूज़ के मुझे वहाँ से भागना पड़ा। अगर ये सारे मुझे हर्ट करते तो फिर मुझे कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन इन्होंने मेरे बीस्ट को हर्ट किया है। मेरा बीस्ट तो सिर्फ मुझे प्रोटेक्ट करना चाहता था। उसी टाइम शाओचन अपने बीस्ट की ओर देखकर आंख मारता है। बीस्ट ये इशारा समझ जाता है और वो मरने की एक्टिंग करने लग जाता है। ये देखते ही शाओचन चिल्लाकर कहता है कि इन तीनों ने मिलकर तुम्हें मारा है और मैंने तुम्हें वहाँ पर मरने दिया, ये मेरी गलती है।
ये सारे लोग मर्डरर हैं। फिर पोलैरिटी रिवर कोर्ट की डिसाइपल कहती है कि इन सब में तुम्हारी गलती है, पहले तुमने अपने उस टर्टल को भेजा हमारे पास हमें परेशान करने के लिए। इसके बाद चैन यूशान भी कहने लग जाता है कि अगर तुम हमें ऐसे परेशान नहीं करते तो फिर हम तीनों सेक्ट अपनी फोर्सेस को ज्वाइन नहीं करते। शाह वचन चैन यूशान की ओर देखता है और कहता है कि तुम्हें देख लेना चाहिए कि तुम्हारे आसपास कौन है, वो सारे लोग तुम्हें सुन सकते हैं। ये सुनते स्टारी रिवर कोर्ट की जो पेट्रियार्क होती है वो चैन यूशान की ओर गुस्से से देखने लग जाती है। चैन यूशान पेट्रियार्क से कह रहा होता है कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, सारी गलती शाओचन की है, उसने हमारी सारी स्टैम्प चुराई है। पेट्रियार्क गुस्से में कह रही होती है कि तुमने हमारे सेट का नाम खराब किया है। फिर इसके बाद जो पोलैरिटी रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क होते हैं वो रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क से कह रहे होते हैं क्या अपने डिसाइपल की जितनी भी चोरियां हैं उन्हें छुपाना चाहते हो। उनके साथ में स्टारी रिवर कोर्ट की जो पेट्रियार्क होती है वो भी तैयार हो जाती है अटैक करने के लिए। उसी टाइम वहां पर जो ली युआनतियान ने मैसेंजर भेजा होता है वो पहुंच जाता है।
这 镇山诀乃是 我 宗前十 的秘传，为 镇 压秘 境之用，封 存于此已 逾万年。
मैसेंजर को देख के सारे लोग उसे बो करते हैं। मैसेंजर सबसे कह रहा होता है कि अब ये ट्रायल खत्म हो गया है। करीबन हजारों सालों से इनहेरिटेंस उसी सीक्रेट रेलाम में थी। आज तक कोई भी डिसाइपल वो हंड्रेड स्टैम्प और साथ ही में वो इनहेरिटेंस नहीं ले पाया है।
万 年来，还 从 未有人 能独立百 枚进境。
ये कहकर वो शाओचन की ओर देखते उससे पूछते हैं क्या तुम्हारा नाम शाओचन है?
你就是白小纯。
शाओचन खांसते हुए हाँ कहता है और उन्हें बो करता है। मैसेंजर शाओचन से कहता है कि तुम अपनी चोट का ख्याल रखना, अब चारों सेट के डिसाइपल यहाँ से जा सकते हैं और ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है।
晚辈 白小纯，拜 谢 主宗 前 辈认可。
मैसेंजर के जाने के बाद शाओचन अपने पेट्रियार्क के साथ जा रहा होता है।
好好 养伤。今 日本 师倒 有留步。
तभी डाओ रिवर कोर्ट और पोलारिटी रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क उन्हें रोक लेते हैं। रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क पूछ रहे होते हैं कि आप दोनों को क्या काम है।
试炼已 经 结束，还 有 何事？
डाओ रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क कह रहे होते हैं कि मैं तो सिर्फ आपको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहता हूँ, अब आपका फ्यूचर लिमिटलेस है।
老 夫只。
उसी टाइम पोलैरिटी रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क कहते हैं कि जितने भी रिसोर्सेज हैं अब वो सारे आपको ही मिलेंगे। मुझे तो ये डर लग रहा है कि हमारे सेट को कुछ भी नहीं मिलेगा और हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे। रिवर डिफाइंग सेट के पेट्रियार्क कह रहे होते हैं कि हमारी कोई भी इंटेंशन नहीं है कि हम मिडल रीच को डोमिनेट करें। आज की जीत सिर्फ एक तुक्का था और हम सारे रिसोर्सेज यूज़ नहीं करना चाहते हैं। ये सुनते ही डाओ रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क खुश होते हैं और वो कह रहे होते हैं कि अगर आप यही चाहते हैं तो फिर हम सारे मिलकर उन रिसोर्सेज का यूज़ करेंगे। फिर जो पोलैरिटी रिवर कोर्ट के पेट्रियार्क होते हैं वो स्टारी रिवर कोर्ट की पेट्रियार्क की ओर देखकर बोल रहे होते हैं कि शायद ये लोग उन्हें यूज़ नहीं करना चाहते हैं। फीमेल पेट्रियार्क कुछ भी नहीं कहती और वहां से अपने डिसाइपल के साथ चली जाती है।
上宗 少主 满盘计划，皆已 付诸水。
जाते दौरान चैन यूशान पेट्रियार्क से माफ़ी मांग रहा होता है।
陈 云山，这 终 有你 无 你的立 足之地了。
पेट्रियार्क गुस्से में कह रही होती है कि तुमने यंग मास्टर के जितने ही प्लान थे उन सब पे पानी फेर दिया है, इस वजह से हमारे सेट में तुम्हारे लिए कोई भी जगह नहीं है। ये सुनते ही चैन यूशान गुस्से में आता है और वो शाओजन का नाम ले रहा होता है चिल्लाकर। शाओजन पेट्रियार्क के साथ होता है। पेट्रियार्क उससे कह रहे होते हैं कि ये सारी चीज़ें तुम्हारी वजह से हुई हैं, इस वजह से मैं तुम्हें thank you कहना चाहता हूँ। शाओजन इतराते हुए कह रहा होता है कि ये कोई इतनी बड़ी भी जीत नहीं है, मैंने ये काम आसानी से कर लिया। उसी टाइम बीस्ट अपनी आंखें खोलता है और वो शाओजन को देखकर मुस्कुराने लग जाता है। पेट्रियार्क शाओजन की ओर देखकर बोल रहे होते हैं कि अब तुम काफ़ी बड़े हो गए हो, तो फिर टाइम आ गया तुम्हारी लाइफ के बारे में सोचने का। शाओजन सरप्राइज होता है और वो कह रहा होता है कि लाइफ के बारे में आपको इतनी जल्दी सोचना है। ये कहने के बाद वो वहाँ से तेज़ी में चला जाता है। तो दोस्तों यहीं ख़त्म होता है ये पार्ट।